हेलो एवरीवन वेल्कम टो आर चैनल देस इस शुष्टिया गुर्वाल मैं आप सभी कक्षा साथ के स्टोरेंट्स के लिए लेकर आ चुकी हूं सब्ता एक क्वीज सब्ता 47 के एक क्वीज है तो यहां आपको मैं बता दू कि यह जो क्वीज है पूरी आपको जो सॉलिशन है वो आपको करना अनिवारे है तो यहां कैर्फूली पूरा वीडियो धान से स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कम्प्लीट देखेगा क्योंकि सब्धी कुशन के आंसर हम इसी वीडियो में देखने वाले हैं तो यहां स्टार्ट करेंगे कुशन फर्स से फर्स कुशन है हमारे घर के पास एक बड़ी सी गौशाला है वहां पर बहुत सी गाए हैं गौशाला में क्या होगा गौशाला में क्या हो सकता है नेमिन मैंसे बच्छडी मैमनी भैंस खोड़े तो यहां से क्लिक हो जाएगा option first बच्छडी second question है यह option correct हो जाएगा second question है दिया गया शब्द किन वर्णों से मिलकर बना है तो शब्द है सहतूत जो कि किन किन वर्णों से मिलकर बना है आपको बताना है तो यहां जब इसे अलग करेंगी तो हमारी पास में होगा शे है तै हलन उ की मात्रा और तै तो इस तरह से option D correct हो जाएगा आपका next third question है वर्णों में एक बार होने वाला वर्णों में एक बार क्या होता है तो वर्णों में होता है एक बार वार्शी ठीक है तो यहां answer हो जाएगा आपका click option third option C correct हो जाएगा वार्शी फोर्थ कोशन है वह एक बहुत ही परिश्रमी लड़का है परिश्रमी शब्द के विलोम शब्द को पैचानिये तो परिश्रम का विलोम शब्द हो जाएगा option D, RC नेक्स कोशन है, फिफ्ध कोशन मैं जब आज घर पर पहुंचा तो मेरा भाई खेलता है, खेलेगा, खेल रहा है या खेल रहा था तो मेरा भाई क्या हो जाएगा, खेल रहा था ठीक है क्योंकि past की बात है तो है है तो नहीं आएंगे ठीक है या तो आ सकता था future या फिर past बट यहां past की बात हो रही है तो future भी नहीं आता यहां पर क्या आएगा खेल रहा था option D भूतकाल का वाक्य six question है लक्ष्मी बाई ने यूध में अंग्रीजों की दाथ खटे कर दिये गए मुहावरे का अर्थ बताईए तो इसका अर्थ होता है दुविधा में डालना तो लक्ष्मी बाई एंड तक चब तक उनकी सांसे चल रही थी वो लड़ी थी अंग्रीजों से और लड़ती हुए ही उनकी सांसे रुकी थी तो वीरांगना थी वो बहुत बड़ी जिनसे हम आज भी प्रेना मिलती है तो यहां पर हो जाएगा दुविधा में डालना option भी तो यहां सही वाक्य हो जाएगा पुत्र के वीर गती प्राप्त होने पर भी वह विशलीद नहीं हुई तो यह जो रानी लक्ष्मी भाई आपका चैप्टर है जहां सी की रानी तो आपने सभी ने पढ़ाई होगा यह चैप्टर बहुत important चैप्टर है बहुत अच्छा चैप्टर है बहुत knowledgeable चैप्टर है अगर आपने नहीं देखा है तो मैंने यह चैप्टर हमारे चैनल पर अ आपके लिए क्योंकि अगर आपको समझ में आ गए तो सभी कोशन के आंसर आप क्लिक कर देंगे असानी से तो बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की है मैंने चैप्टर को आप देख सकते हैं हमारी चैनल के प्रेलिस से क्योंकि मैंने बहुत सारे चैप्टर सापकी सब् Q8 है भारत और रूस की होली में क्या समानता है तो यहां लिखेंगे Option C लकड़ी की होली जलाना रूस में भी लकड़ी की होली जलाई जाती है Next Q9 है Thailand में लोग होली के दिन किसकी पूजा करते हैं तो Thailand में किसकी पूजा करते हैं लोग बुद्ध की प्रश्र संख्या 10 है दिये गए अनुचिद में इस शब्द के इस्थान पर आदर शब्द का पूजा सकता है तो आदर शब्द के शब्द का पूजा सकता है जैसे उमंग शर्धा परिक्रमाचा तो यहाँ आनसर हो जाएगा आपका श्रधा श्रद्धा शब्द के स्थान पर उप्योग किया जा सकता है आदर का 11 कोशिन है अन्मा निकोबार एक अकिला द्वेप नहीं है रिक्त स्थान 572 दीपो का समू है तो यहां आंसर करेक्ट हो जाएगा बलकी बलकी 572 दीपो का समू है प्रशन संक्या 12 है दियेगे गध्यांश के अनुसार खेल हमारे लिए क्यों महतोपून है तो आपको गध्यांश दिया गया है तो वहां पर आपको बताना है आंसर की खेल हमारे लिए क्यों महतोपून है तो यह answer option D correct हो जाएगा प्रशन संक्या 13 है निम्न मैंसे कौन से खेल घर के बाहर खुली मैदानों में खेली जाते हैं तो निम्न मैंसे कौन से खेल आपको बहुत सारे खेलों की नाम दे रखेते हैं तो मैं यह answer बता देती हूँ घर के बाहर कौन से खेल के ले जाते हैं कबड़ी, हौकी, बास्केट बॉल, गॉल next है 14 question निम्न मैंसे कौन सा कतन खेलों के बारे में सही नहीं है तो खेलों की ना खेलने से शरीर कमजोर हो जाता है तो ऐसा नहीं है आपके उफ़र डिपेंड करता है क्योंकि खेल से हमारा मांसी विकास भी होता है और खेल एक ब्यायम के तरह होता है तो इसे करना आप कर सकते हैं खेल सकते हैं पर जरूरी नहीं है कि हर किसी को अगर खेल नहीं आ रहा है तो वो कमजोर हो रहा है नहीं यह गलत है ठीक है तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा खेलों कि ना खेलना से शरील कमजूर हो जाता है फिफ खेल शरील कमजूर कभ होता है जब खान पन सही नहीं रहता तो इसका खेल से कोई डिपैंड नहीं करता फिफ्टीन कोशिन है पुत्र शब्द में उपसर्ग जोड कर बने सही शब्द को चुनिये सु पुत्र वधू पुत्र हिन पुत्र विहिन तो तीनों चो ऑप्शन है बी सी डी ये तो आपके क्या है पुत्र शब्द में आपका प्रत्य जुड़ रहा है जबकि सु पुत्र में सु जुड़ा है प प्थिक शब्द का क्या मतलब है पतिक यानि पतिक का अर्थ होता है रहागीर ठीके मुसाफीर कह सकते हैं यहां पर option C को correct कर देना है नेक्स्ट हम देखेंगे 17 कोशन कुल और कूल के क्या अर्थ है तो यहां यह आपका शब्द यूग्म है बहुत important होता है शब्द यूग्म आगे जब हाप competition की तियारी करेंगे तो आप पाएंगे कि बहुत important होता है शब्द यूग्म तो अगर पर आपको किसी भी चीज की दिकत नहीं हो सकती तो यहां मैं आपको बता दू जो कुल होता है इसका अर्थ होता है वंश और कूल आप देखी जब हम बोल रहे हैं बड़े उकी मातरा से कूल तो इसका अर्थ आप किनारा से लेंगे और कूल से आप ऐसे भी हिंट ले सकते ह कि कूल कहां पर कूल मिलता है हमें समंदर के किनारी नदी के किनारी तालाप के किनारे तो आप इसको इस तरह से जोड़ करके देख सकते हैं कि कुल यानि वंश और कूल यानि कूल यानि थंडा कहां पर रहता है थंडा समंदर के किनारी नदी के किनारे थी कि किसी तालाप के क किनारे तो यहां पर आप किनारा इसका अर्थ लिखेंगे तो ऑप्शन सी को करेक्ट कर देना है इस तरह से आप हिंटों के थ्रू इन शब्दिगुम को देख सकते हैं और लर्ण कर सकते हैं अगर आपको शब्दिगुम से रिलेट कोई आपको नौलेज चाहिए या आप दे ये आपका बहुब्री समास का उधारन है चक्रधर चक्र को धारन करता है जो ठीक है तो यहां पर दिये गए ओप्शन में करेक्ट ओप्शन हो जाएगा डी चक्र को धारन करने वाला कौन है विश्णू अगर आपका किसी का नाम आ जाता है वो समास क्या होता है बहुब्र ही समास समास की छें प्रकार होते हैं तो यहां चक्र को धारन करने वाला अर्थाद विश्नु कौन है चक्र धर ठीक है कि तो आप्शन डी करेक्ट कर देंगे नेक्स प्रशन संख्या 19 है यह पुस्टर किस विशय पर जागरुपता बढ़ा रहा है तो यह बढ़ा रहा है आपका क्या शो कर रहा है चित्र में चित्र में दिख रहा है हमें जल तो जल सरक्षन से समंदी चित्र है तो जागरुपता किस पर बढ़ा रहा है जल सरक्षन का जल को किस तरह से सरक्षन किया जा सकता है जल को किस तरह से सुरक्षित रखा जा सकता है हम जो बारिश का पानी है किस तरह से उसे खटा करने की योजना बना सकते हैं तो इस तरह से आप पानी को बचा सकते हैं तो यहाँ पर option C correct हो जाएगा प्रेशन संग्या 20 है संयोग शब्द का संधी विच्छित क्या होगा तो संयोग संय की उपर क्या है अनुस्वार लगा हुआ है अनुस्वार लगा हुआ है अनुस्वार लगा हुआ है ठीक है तो संयोग जब हम बोलते हैं तो हमारा जो धनी रहती है वो रहती है संयोग संधन योग संयोग इस तरह से भी बोल सकते हैं से समयोग या संयोग तो यहाँ पर मैं जो है वो हलका सा साइलेंट रहता हैं तो आप इस तरह से देख सकते हैं कि योग को अलग कर दिया और सामा को sun तो कुछ होगा नहीं ना sam होगा ना सां होगा ठीक है तो यहाँ साया CSS Hillary चुड़कर के शब्द जो बनते हैं, वो होते हैं, वेंजन संधी के एक्जामपल, अगर यहां पर मैं पूरा होता है, तो ए और ओ मिलकर के अगर यो बनता, तो जो स्वर से स्वर मिलान होता है, वो होता है स्वर संधी में, तो यहां option A correct कर देंगे, प्रेशन संख्या 21 है, द बोल करके देखिए शब्द को, ठीके, रेपीट कर एक पर मेरे साथ में, दुर घटना, आपको क्या सुनाई दे रहा है, दुर घटना, दुर और घटना, अब यहां दुर क्या है, आपका अलग से दिखाई दे रहा है, घटना में जुडा हुआ, तो यह क्या है, पहचान कर सकते हैं जो आपकी शब्द होते हैं उन्हें बोल करके तो आपको फटा फट से पता चल जाए कि इसमें कौन सा अपसर्ग है तो यहां हमें ध्वानी सुनाई दे रही है दूर तो यहां पर हो जाएगा दूर यानि आधार हो जाएगा दू में तो यहां पर option C correct हो आपका option C को correct कर देंगे दूर जिसमें घटना को अगर लगा देते हैं तो बन जाता है दूर घटना प्रश्चे संक्या 22 है धर्ती का स्वर्ग श्री नगर का अस्तित्वर डल जील मर रही है वाके में अस्तित्वर शब्द का क्या अर्थ है तो अस्तित्वर यानि उसकी ज सबसे जाता फेमस ही डल जील है अगर वही मर जाएगी उसका आधार बेस ही खतम हो जाएगा तो अधर क्या रहेगा फेमस तो इस तरह से आजका निकाल सकते हैं आप आधार से तो option B करेक्ट हो जाएगा यहां पर प्रश्चन संक्या 23 से नीचे देगे विकल्पों मैं से कि विकल्प वाक्य में सही विराम चिन्न लगे हैं तो यहां पर आपको वाक्य देखने हैं सुभाज चंदर बोस का सेंटेंस दे रखा है सुभाज चंदर बोस ने कहा तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आ जादी दूँगा तो यहां पर आपका करेक्ट जो हो जाएगा वो हो जाएगा ओप्शन डी सुभाज चंदर बोस ने कहा कॉमा यहां अपस्ट्रोपी लगा देंगे हम तो यहां पर हो जाएगा तुम मुझे खून दो कॉमा मैं तुम्हें आ जादी दूँगा तो इस तरह से आप सेंटेंस को सही विराम चिन से देख सकते हैं और लास म को मास को आप इस तरह से बंद करेंगी सेंटेंस में चलिए ऑप्शन डी को करेंगी तो नेक्स तेखेंगे हम प्रशन संख्या 24 जिसमें दियेगे शब्दों का उप्योग करकी सही बाक्य बनाए गुलाब मुगल में अनेक गार्डन प्रकार की खिले तो यहां हो जाएगा option c correct मुगल गार्डन में अनेक प्रकार की गुलाब खिले हैं ठीके तो यहां पर लास में है में बिंदी आ जाएगी और फुल स्रॉप लग जाएगा और इस तरह से बन जाएगा मुगल गार्डन में अनेक प्रकार की गुलाब खिले हैं इस तरह से correct हो जाएगा sentence option d correct हो जा तो यहां आपको समझ आ गया होगा option C मुगल गारडन में अनिक प्रकार की गुलाब के लिए हैं मैंने गलत बोल दिया था option D C option जो है आपका मुगल गारडन में अनिक प्रकार की गुलाब के लिए आपको करेक कर देना है next 25 प्रेशन है आपका अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाते हो तो पहले सूरज की तरह चलना सीखो अब्दुल कलाम इस विचार का क्या सार है अब्दुल कलाम के जो ये विचार है इसका क्या सार है क्यों कहा उन्होंने सेंटेंस कि सफलता पाने के लिए पहले मुश्किलों का सामना करना पड़ता है अगर मुश्किल ही नहीं रहेंगी तो हम सफलता के लिए प्रयास नहीं करेंगे और आराम से बैठे रहेंगे अगर हमें मुश्तिबतों को सामना करना पड़ता है तब ही हम जाकर की बहुत मैनत करते हैं और अपनी सफलता को पा सकते हैं तो यहाँ पर इस सेंटेंस का यह सार है तो यहाँ पर आपको हो जाएगा करेक्ट ओप्शन सी करेक्ट हो जाएगा ठीक है चले नेक्स देखेंगे 26 प्रशन पुस्तक के हमें ग्यानी और अब्धिमान बनाती है क्योंकि वे क्या करती है तो यहाँ आंसर हो जाएगा विद्या का भंडार है क्योंकि बहुत सारे विद्या हमें पुस्तकों की थूप मिल सकती है तो यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा नेक्स प्रशन संक्या 27 है 27 है दियेगे गध्यांश के आधर पर सूरे से हमें कौन सी बास सीखने को मिलती है तो यहाँ गध्यांश दिया गया है जिसे आप रीड करें अच्छे से कि देखें उससे रिलेट कुशन पुछा गया है कि देगे गध्यांश के अनुसार सूरे से हमें कौन सी बास सीखने को मिलती है तो यहाँ हो जाएगा ऑप्शन सी करें सुबह जल्दी उठने की अपना काम सुबह करने की अपना काम समय पर करने की या दूसरों को रोष्टन देने की तो यहाँ करेंट ऑप्शन करें कर देंगे हम ऑप्शन सी अपना काम समय पर करने की 2, next 28 question is, दियए गध्याश्क को पढ़ कर बताए कि जिससे आपको carefully read करना है Lex crazy question x अनुशाशन आप हमारे जीवन का अभिन अंग क्यूं कि यहां और अंसर को जाएक Sonanch ho Bulgar को हर जगे होता है इसलिए हमारी जो जीवन है हमारा जीवन है उसमें अनुशासन का अभीन अनुगोना जरूरी है अनुशासन में रहना सबसे पहले हमें जरूरी रहता है तो यहां option आपका correct हो जाएगा बी क्योंकि अनुशासन का में तो हर जगे होता है 29 कोशिन है इन में से कौन अनुशासन का अंग नहीं है तो यहां answer correct हो जाएगा option डी खेल के नियमों को न मानना तो यह अनुशासन का अंग नहीं है बड़ो की बात मानना सुबह जल्दी उठना अपनी कर्तवी को पालन करना यह सबी अनुशासन की अभिन अंग है प्रशन संगे 30 है कुन्ती पुत्र कर्ण को विलक्षन प्रतिबाओं का धनी माना जाता था दिगए वाके में विलक्षन शब्द का क्या अर्थ है यहां चार option है प्रशली दानव अलोकिक ही तैशी तो यहां से correct हो जाएगा अलोकिक यानि बहुत सारी अलोकिक शक्तियां थी कुन्ती पुत्र कर्ण में तो यहां विलक्षन का अर्थ आप निकालेंगे अलोकिक से विलक्षन में वी उपसर्ग है अलोकिक में ए उपसर्ग है और यहां पर प्रत्य भी लगा हुआ है एक प्रत्य लोक में एक प्रत्य लग गय जिससे बन गया लॉकिक और लॉकिक में ए उपसर लग गया जिससे बन गया ए लॉकिक तो यह हो गया आपका opposite lock next का विलक्षन आपोसित हो गया वी उपसर लगया यहां पर लक्षन का opposite हो जाएगा जिससे विलक्षन ठीक है तो यहां अपोजिट लक्षिन का नहीं लेंगे हम यहां अर्थ देखना है तो कि बहुत अच्छी अच्छी जो अलोकिक शक्तियां होती है उससे लिया गया है इस कार्ड तो यहां पर आप्शन सी को करेक्ट कर देंगी अलोकिक प्रशन संख्या 31 है देगे वाक्या का सही कर्म वाच्छी रूप चुनिए राधा पुष्प चड़ा रही है तो यहां पर कर्म वाच्छी हो जाएगा राधा की द्वारा पुष्प चड़ाई जा रहे हैं जिसमें कर्म धारन कर रहा है जो सेंटेंस जिसमें कर्म क्या हो रह राध्धा की द्वारा कर्म किया जा रहा है क्या कर रहा जा रहा है कि पुश्पु चड़ाये जा रहे हैं ठीक है तो यहां पर कर्म वाच्चे इस तरह से आप चूज कर सकते हैं नेक्स देखेंगे 32 प्रेश्ण है सीवी रमन का जन्म कब हुआ था रमन जो सीवी रमन थे महान संटिस तो इनका जन्म कौन से सन में हुआ था आपको बताना है तो यहां ऑप्शन डी कर्रेक्ट हो जाएगा 1888 में नेक्स प्रशन संख्या 33 है इस गध्यांश को आप किस श्रीणी में रखेंगे तो आपको इस गध्यांश को रखना होगा तो कौन सी श्रीणी में आप रखेंगे इस गध्यांश को तो यहां पर कर्रेक्ट हो जाएगा आपका आपका जीवन चारित्र कि जीवन के बारे मे तो यहां पर जीवन चरीतर में रखेंगे हम, तो option A करेक्ट कर देंगे, प्रश्ण संख्या 34, 34 है, लाइट स्केट्रिंग के छेतर में, सीवी रमन का सबसे बड़ा काम कौन सा है, तो यहां आंसर हो जाएगा आपका करेक्ट, option D, रमन इंफेक्ट की खोज, सबसे बड़ा उनके जो खोज है, वो यह है, रमन इंफेक्ट की खोज, option D, करेक्ट कर देंगे, प्रश्ण संख्या 35 है, पाठ्यांश में, सीवी रमन की सिक्षा के बारे में, क्या जानकरी मिलती है, तो यहां आंसर हो जाएगा, बी, उन्होंने काफी कम उम्र में मैट्रिक पास की, तो उनकी सिक्षा बहुत कम उम्र में हो गई थी, उन्होंने काफी कम उम्र में ही मैट्रिक पास कर ली थी, यानि दस्वी की कक्षा की परिक्षा दे दी थी, तो पहले जो दक्स्वी की कक्षा जो देते थे, एक्जाम देते थे तो वो सबसे महतोपुन होड़ता था तो उनकी जो मैट्रिक के शिक्षा है वो बहुत कम उम्न में हुई थी तो इस तरह से आप उनका ऑप्शन B को करेक्ट करतेंगे और लास्ट कोशन है इस कीज का प्रश्ण संक्या 36 समुंत्र और आकाश के नीली रंग की वज़ होने वाले प्रकाश के बिखराव की वज़े से समुंद्रो और आकाश नीली देखते हैं तो इस तरह से कम्प्रिट होता है कम्प्रिट क्वीज का सॉलिशन उम्मीद है आप पूरी क्वीज का सॉलिशन अच्छे से समझ आया होगा अगर आपको किसी कोशन में कोई नाह नाह में अबि dedic का सॉलिशन आप में कोई दोलो डाव शेरन के वा अ ele visto है आपको अगाइ accessibility की वहीज का सॉलिशन आपको कि सॉलिशन उली देखते हैं एक पूरी की वही दोली देखते हैं इा एकशाते हैं स्वीन कैं देखते हैं से स्वाराव, क् ष ine。 झाल झाल